हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। <clears throat> तो आज हम बात करेंगे Adani energy solution की। दो परसेंट के आसपास की गिरावट इसके अंदर और कितनी गिरावट आ सकती है, बाउंस पे कहाँ से आ सकता है, वो भी हम इसके ऊपर हम एनालिसिस करेंगे। साथ साथ इसके ऊपर एक खबर भी है, उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो हमारे नए व्यूअर्स के लिए आप हमारा दूसरे वीडियो ज़रूर देखा करें। और सात दिन पहले की बात है, क्लियरली मैंने बोला था ये नौ <clears throat> आठ तारीख को ये यहाँ पर क्लोजिंग हुई थी कि इसके अंदर जो है गिरावट आ सकती है और गिरावट आई तो कहाँ तक जा सकता है। एमएसीडी का बेरिश क्रॉस ओवर होने की तैयारी है, यहाँ पर बात चर्चा की थी। ये जो है तब यहाँ पर था जब ये कैंडल बनी थी, ये जो बीच की ग्री, ग्रीन कलर की कैंडल है। यहाँ पर आप देखें तो एक एक हैमर जैसी कैंडल बनी थी और बोला था कि जब तक इसके ऊपर, अब इसका जो इसने हाई बनाया था बारह सौ, इसके ऊपर जब तक नहीं निकलता तब तक इसके अंदर जो है तेज़ी की संभावना कम हो सकती है, या तो कंसोलिडेशन या तो प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक की अगर आज की बात करें तो अच्छी खासी एक जो है सात आठ परसेंट के आसपास की ऑलमोस्ट इसके अंदर गिरावट आ चुकी है। और कई लोगों को इसके अंदर तब फायदा भी हुआ है। कई लोगों ने हमें कमेंट किया था कि कई लोगों ने इसके अंदर पार्शल प्रॉफिट बुकिंग की थी, हमें कमेंट्स आए थे, तो अच्छी बात रही। अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं और आप हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें। यहाँ पर <clears throat> आज के कारोबार की बात करें तो हालांकि डिलीवरी वॉल्यूम जो है वो अच्छा खासा यहाँ पर दिख रहा है, बाईस लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है, तो वॉल्यूम अच्छा है। और वो भी अगर देखें तो अट्ठावन परसेंट की इसके अंदर जो है डिलीवरी उठी जितने शेयर ट्रेड हुए। तो अभी भी ऐसा लग रहा है कि जो खरीदारी है वो अच्छी खासी यहाँ पर चल रही है। और ये आप इसकी खबर देख सकते हैं। इसके प्रीवियस वीडियो में भी इसके ऊपर हमने चर्चा की कि एल आई सी ने जो है बेच दिए अदानी ग्रुप के तीन पॉइंट तिहत्तर करोड़ शेयर। क्या आपके पास है ये शेयर? तीन शेयर है, उसके अंदर एक ये अगर देखें Adani energy solution का भी नाम है, ये पिछले क्वार्टर की बात है। यहाँ पर आप देखें थे इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछले क्वार्टर में जैसे कि एल आई सी ने दिसंबर तिमाही में Adani energy solution में हिस्सेदारी जो है थ्री पॉइंट सिक्स एट परसेंट से घटाकर थ्री पॉइंट जो है कर दी है। लेकिन ये चीज़ आप एक बात नोट करके रखें, अभी भी उनके पास तीन परसेंट की हिस्सेदारी है, ये सिर्फ पार्शल प्रॉफिट बुकिंग की है। इसलिए मैंने हम भी कई बार बात करते हैं, चर्चा करते हैं, ये बात समझने लायक है कि मतलब कि एक समझने जैसी है कि थोड़ा थोड़ा कर कर खरीदना, थोड़ा थोड़ा कर कर बेचना, वो काफ़ी यूजफुल रह सकता है। जैसे कि एल आई सी ने मैं अभी देखा तो इसने पार्शल प्रॉफिट बुकिंग की, अभी भी उनके पास ये तीन परसेंट की हिस्सेदारी है। अब यहाँ पर आगे देखें, हमारे दूसरे वीडियो भी जरूर देख सकते हैं। इरडा का शेयर दो दिन पहले शेयर किया था एक सौ दस के ऊपर, यहाँ पर आप देखें आज के दिन एक सौ सत्ताईस का इसने हाई बनाया। साथ साथ ये दस जनवरी को आर वी एन एल का शेयर जो कि एक सौ सतानवे रुपये के ऊपर शेयर किया था, यहाँ पर आप प्राइस भी देख सकते हैं। इसके अंदर भी देखें आज के दिन दो सौ तीस रुपये तक का हाई बनाया। तो ऐसे ही जानकारी के लिए सब्सक्राइब जरूर कर ले, ये हमारे नए व्यूअर्स के लिए हम बात कर रहे हैं। सब्सक्राइब भी जरूर करें और शेयर भी जरूर करा करें। देखिए कुछ शेयर के अंदर तुरंत तेजी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे लॉन्ग और शॉर्ट वीडियोस देख सकते हैं। आज भी हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे, वो भी जरूर देखिएगा, उसके अंदर आपको मतलब कि कुछ नया सीखने को मिल सकता है। बाकी ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हैं। कल की ये ज़रा आखिरी वाली कैंडल देखिए, कल जो है टाइम की कमी की वजह से इसके ऊपर जो है वीडियो नहीं बना पाए थे, लेकिन ज़रा ये कैंडल्स देखिए, बिल्कुल शूटिंग स्टार के इसको मतलब कि कह सकते हैं, इवनिंग स्टार कह सकते हैं। तो ये एक जो है बेरिश जैसी कैंडल बनी, ऊपर खुली उसके बाद नीचे, ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, ये आखिरी कैंडल है कल की। तो यहाँ पर कल ही जो है थोड़ा सा एक मतलब कि ये मोमेंटम, एक वीकनेस यहाँ पर दिख रहा था। पिछले हफ्ते भी बात की थी हमने, तब भी एक जो है वीकनेस इसके अंदर दिख रही थी जब ये बारह सौ रुपये का इसने हाई बनाया था, जैसे कि हमने चर्चा की, वो आपने देखा, आप वो वीडियो अभी भी मौजूद है, आप चाहे तो देख सकते हैं, वीडियो की शुरुआत में हमने चर्चा की। तो अब यहाँ पर शॉर्ट टर्म की बात करें तो एक तो यहाँ पर जो है इस लेवल, इस ये कैंडल का जो है ये हाई जब तक ये क्रॉस नहीं करता तब तक इसके अंदर फर्दर तेजी आने की संभावना नहीं हो सकती, ऐसा लग रहा है। साथ साथ अब इसने जो है फाइव और नाइन डेज का जो मूविंग एवरेज है उसको भी तोड़कर नीचे आया है, तो पहला रजिस्टेंस तो जो है इसका यही बन सकता है। अगर इन लेवल के ऊपर ये जाता है तब इसके अंदर स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, ऐसा लग रहा है। अब वो भी हम देखेंगे कि वो लेवल कौन सा है। और पहले तो वीकली चार्ट के ऊपर देखें, सपोर्ट की हम बात करें तो नज़दीकी सपोर्ट जो अब इसका दिख रहा है वो है ग्यारह सौ रुपये का लेवल, वहाँ पर फाइव वीक का मूविंग एवरेज है। और यहाँ पर जो है एक बात करें, एक बड़ा सपोर्ट की बात करें, ये मतलब कि एक सिर्फ इसको नोट करने की बात है, तो ये जो है यहाँ पर नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये के आसपास इसको मिल सकता है। यहाँ पर इसने एक जो है अच्छा खासा एक रजिस्टेंस फेस किया था पिछली बार। और साथ साथ एक चीज़ है इसके अंदर ये वीकली चार्ट, ये मतलब कि बड़े सपोर्ट और रजिस्टेंस की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। वीकली चार्ट के ऊपर एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बना ऐसा लग रहा है। तो इसका ये जो हैंडल है कप एंड हैंडल का, उसका जो लो है वो भी जो है नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये के आसपास है, वहीं पर इसने पिछली बार सपोर्ट लिया था। तो ये इसका अगर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें तो ये लेवल इसका हो सकता है नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये के बीच में, यहाँ पर ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर अभी जो है ये ब्रेकआउट देने में थोड़ा सा मतलब कि नाकामयाब रहा, लेकिन आने वाले समय में हो सकता है कि कभी मतलब कि अगर कुछ पॉजिटिव या फिर सरप्राइज न्यूज़ आए तो अगर ये साढ़े बारह सौ से तेरह सौ रुपये को अगर क्रॉस करता है तब इसके अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि फिर जो है एक बड़ी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है, जो कि इसको पंद्रह सौ से सत्रह सौ तक मतलब कि ले जा सकता है। लेकिन अभी जब तक ये लेवल पार नहीं होता तब तक मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर कंसोलिडेशन या फिर थोड़ी सी और प्रॉफिट बुकिंग आने की संभावना हो सकती है। और आगे देखते हैं शॉर्ट टर्म की भी हम बात चर्चा करेंगे, जैसे कि वीकली चार्ट के ऊपर। पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ी मूविंग एवरेज लगाई है। आज के दिन जो है पचास वीक का मूविंग एवरेज को भी इससे भी नीचे इसने क्लोजिंग दी है और इसका जो दो सौ वीक का मूविंग एवरेज वो तेरह सौ रुपये के आसपास है। जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो ये साढ़े बारह सौ रुपये का लेवल, उसके बाद ये तेरह सौ का जोन, तो ये एक जो है अभी रजिस्टेंस बना हुआ है, इसके पार जाता है तब जो है इसके अंदर फर्दर तेजी आने की संभावना हो सकती है। तो यहाँ पर अभी आप देखिए पचास और दो सौ दिनों का ये डेली चार्ट है, इसका मूविंग एवरेज ज़रा देखें तो अब दिन दोनों के बीच का जो फासला है सिर्फ सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास का रह गया है। अगर ये गोल्डन क्रॉसओवर होता है तो अच्छा रह सकता है, लेकिन अगर ये थोड़ी सी गिरावट और आती है इसके अंदर तो थोड़ी सी सिचुएशन चेंज हो सकती है, क्योंकि फिर जो ये फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज है वो मतलब कि इस तरीके से एक फ्लैट कर्व ले सकता है, मतलब कि तो थोड़ी सी यहाँ पर ये देखने लायक बात है कि संभल पाता है या नहीं कहीं पर। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज जो कि ग्यारह सौ रुपये के आसपास है, वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। जैसे कि हमने चर्चा की और बोलिंजर बैंड की मिडल मिडल लाइन जो है वो भी ग्यारह सौ रुपये के आसपास है। यहाँ पर जो इसकी ऊपरी लाइन है, यहाँ पर भी मैंने बोला था कि एक जो है रजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। इसकी ऊपरी लाइन वो मिडल लाइन के आसपास इसको एक जो है सपोर्ट मिल सकता है। पिछली बार जो है इसकी मिडल लाइन के आसपास ही इसने अच्छा खासा सपोर्ट लिया था, फिर थोड़ा दिन कंसोलिडेशन हुआ, उसके बाद ये बाउंस बैक आया था। और इसकी जो निचली लाइन है बोलिंजर बैंड की, वो आप देख सकते हैं नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास। नौ सौ अस्सी जो है यहाँ पर नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये यहाँ पर एक काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी दिख रहा है, बड़े सपोर्ट की बात करें तो। लेकिन अगर पास के सपोर्ट की बात करें तो ये ग्यारह सौ रुपये और उससे भी पहले जैसे कि यहाँ पर एक है लेवल दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज जो कि एक हज़ार और सत्तर का आसपास है। यहाँ पर पिछली बार जब इसको पार गया था इसी लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया था और पिछली बार ये जो है काफ़ी दिनों तक यहाँ पर यह रेजिस्टेंट था, तो ये अब इसके लिए सपोर्ट बन सकता है। पहले ग्यारह सौ और उसके बाद एक हज़ार और सत्तर का प्राइस। एम एस सी डी की बात करें तो यहाँ पर स्ट्रेंथ के अंदर कमी दिख रही है। कल के मुकाबले आज का जो बार जो है थोड़ा सा बड़ा बना है। यहाँ पर इसका एक हल्का सा बेरिश क्रॉसओवर बनाया था, तब भी हमने चर्चा की थी। और आर एस आई की बात करें तो 57 के आसपास है। हल्की सी इसके अंदर भी स्ट्रेंथ के अंदर जो है गिरावट देखने को मिल रही है आज के दिन। तो अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। यहाँ पर जैसे कि हमने चर्चा की, ये जो बड़ी सी एक स्पिनिंग टॉप जैसी कैंडल बनी थी अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ, जब आई थिंक जहाँ तक मुझे याद, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सुप्रीम कोर्ट की अपडेट आई थी तब की ये कैंडल है। तो यहाँ पर इसका लो आप देखें तो वही जो है अब इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकता है। और उससे भी पहले की बात करें तो जैसे कि हमने चर्चा की ग्यारह सौ रुपये के आसपास का जोन, उसके नीचे देखें तो एक हज़ार और सत्तर का प्राइस जो कि ये है, तो ये दो जो है नज़दीकी इसके सपोर्ट यहाँ पर बन सकते हैं। उसके नीचे देखें तो एक हज़ार, अगर इसको तोड़ता है तब की बात है। उसके बाद जो है एक हज़ार बीस से लेकर नौ सौ अस्सी का जो जोन है, ये एक जो है इसके लिए दूसरा सपोर्ट जोन बन सकता है। इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। और ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में इसके अंदर वॉलेटिलिटी रह सकती है, क्योंकि मार्केट के अंदर भी जो है कहीं ना कहीं अगर थोड़ा सा करेक्शन और आता है तो इसके अंदर भी जो है थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है, फिलहाल ऐसा लग रहा है। यहाँ पर अब रजिस्टेंट की बात करें कि अगर बाउंस बैक आता है तो सबसे पहला इसका रजिस्टेंट जो है यही ये जो फाइव और नाइन डेज का मूविंग एवरेज है ये हो सकता है। अगर इसके ऊपर निकलता है तो ऐसा मतलब कि एक जो है ये मानकर चल सकते हैं कि स्ट्रेंथ जो है वो वापस आई है, क्योंकि यहाँ पर आज के दिन इस लेवल को इसने तोड़ा है काफ़ी दिनों बाद। यहाँ पर जो है दोनों ही मूविंग एवरेज के ऊपर निकला था। तो एक तो ये मतलब कि उसके बाद देखें तो ये फाइव और नाइन डेज का मूविंग एवरेज, उसके बाद देखें तो ग्यारह सौ पचास एक रजिस्टर दिख रहा है, उसके बाद देखें तो ग्यारह सौ सत्तर का प्राइस, और इसका ये जो दोनों की जो है नज़दीकी इसके रजिस्टर दिख रहे हैं, और इसका जो बड़ा रजिस्टर है अभी दिख रहा है बारह सौ रुपये का लेवल। और बारह सौ से ऊपर जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो ये बारह सौ पचास और तेरह सौ रुपये का प्राइस, अगर इन दोनों को इन तेरह सौ रुपये को पार करता है, साढ़े बारह सौ से तेरह सौ पूरा का पूरा जोन, तब इसके अंदर जो है फर्दर तेजी आने की संभावना हो सकती है। बाकी ये सभी शॉर्ट टर्म के लिए सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है यहाँ पर नजर आ रहा है, इसके ऊपर आप चाहे तो अपनी नज़र बनाकर रख सकते हैं। कल लाइव मार्केट के ऊपर इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.